नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education portal में। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ, जो कि काफ़ी दिनों से सबको इंतज़ार था। ये भर्ती एसएससी के अकॉर्डिंग पैरामिलिट्री आर्ट फोर्स की है, वो वैकेंसी निकली है। एसएससी जीडी की वैकेंसी है। भर्ती का नाम है constable GD in central armed force. Total आठ आठ फोर्स में है वैकेंसी निकल कर आ रही है, जो कि एप्लीकेशन इसका स्टार्ट होगा 10 दिसंबर 2022 से स्टार्ट होकर के 20 जनवरी 2023 तक है, वो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका पेमेंट करने के लास्ट डेट है 21 जनवरी 2023 तक है, वो एप्लीकेशन का है, आप एग्ज़ाम का पे कर सकते हैं। उसके बाद में मैं आपको इम्पोर्टेंट बात बता दूँ कि जो कि you are category के कैंडिडेट है कैंडिडेट है, यानी अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को है, वो सौ रुपये है, वो चालान फीस लगेगा, ओबीसी वालों का लगेगा और ईडब्ल्यूएस वालों का लगेगा और उसके अलावा किसी का नहीं लगेगा। ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए भी कोई चालान नहीं है, एस सी एस टी के लिए भी कोई भी चालान नहीं होने वाला। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि इसका अप्लाई मेथड है वो ऑनलाइन अप्लाई होगा और सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वो मार्च मार्च के, मार्च महीने में होने की संभावना है। इसके बाद में सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो काफ़ी कैंडिडेट को पता ही होगा, जिन्होंने भर्ती अटेंड की उन सबको पता है, लेकिन जो नए कैंडिडेट है उनके लिए मैं बता देता हूँ कि सबसे पहला स्टेज है वो आपका सीबीटी का रहेगा, यानी computer based test written exam आपको पहला रहेगा। और वो अगर रिटन एग्ज़ाम आप क्लियर कर लेते हैं तो आपको पीईटी यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी है, आपको दोनों एक साथ में कर लिया जाता है। फिर भर्ती का दो चरण है वो कंप्लीट होता है और उसके बाद में आपको मेडिकल के लिए बुलाते हैं और मेडिकल जैसे ही आप फिट होते हैं तो उसके बाद में डीवी यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और देन आपका सिलेक्शन हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करें कि ये सब पोस्ट है वो पैरामिलिट्री फोर्स की रहने वाली है और डेजिग्नेशन है वो आपकी जीडी यानी जनरल ड्यूटी रहेगी। उसके बाद में हम वैकेंसी डिटेल की बात करें तो वैकेंसी है वो काफ़ी अच्छी निकल के आ रही है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो छप्पन हज़ार तीन सौ दो पोस्ट रहने वाली है। मेल और फीमेल दोनों कैटेगरी है वो अप्लाई कर सकते हैं। मेल कैंडिडेट की वैकेंसी है वो है अड़तालीस हज़ार आठ सौ सात वैकेंसी है और फीमेल कैंडिडेट के लिए है सात हज़ार चार सौ पंचानवे वैकेंसी है।
टोटल अगर पैरामिलिट्री फोर्स की मैं डिटेल्स वाइज बात करूँ तो BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, Assam rifle, NIA और एसएसएफ, ये टोटल फोर्स फोर्स में है वैकेंसी रहने वाली है। जो कि सबसे ज़्यादा वैकेंसी की बात करें तो चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ पोस्ट है, वो सीआरपीएफ में है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी रहने वाली है। पे स्केल की बात करें तो पे लेवल सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग पे लेवल थ्री रहने वाला है, यानी बेसिक पे है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर हज़ार सौ रुपये है आपका पेमेंट रहने वाला है। ये हाल ही में है ना एसएससी ने है शॉर्ट notification जारी किया, जैसे ही एप्लीकेशन स्टार्ट होगा रोजगार पत्र में समाचार में आ जाएगा, तब हम आपको वीडियो के माध्यम से अवगत करा देंगे ताकि आप है फॉर्म भरते समय कोई गलती न करें और इजीली फॉर्म अप्लाई आप कर सकते हैं। दोस्तों हमारे द्वारा सबसे पहले दी गई जानकारी से अगर आप संतुष्ट हैं तो हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। Education portal को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। जय हिंद, धन्यवाद।